नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका TC Tailor चैनल में। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे अगर आपकी machine dhaga kat rahi hai, चाहे वो कैसे भी काट रही हो, कहीं पर भी हो, तो इस वीडियो को पूरा अगर आप देख लेंगे तो आपकी मशीन जो है कभी धागा नहीं काटेगी। तो दोस्तों इसमें चार पांच चीज़ें मैं आपको बताऊंगा कहाँ कहाँ से धागा काटती है, इसको कैसे ठीक करते हैं। तो इसको आप आसानी से ठीक कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है और आपकी मशीन कभी भी धागा नहीं काटेगी। तो वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। तो चलिए फिर दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो है सबसे पहले मैं बात करूँगा स्टॉपर की। अगर आपकी कभी machine dhaga काटने लगे तो जो है स्टॉपर चेक करें। तो दोस्तों सबसे पहले मैं बात करता हूँ, अगर आपकी मशीन जो है वो कभी कदार धागा काट रही है, मान लीजिए चला रहे हैं और कभी कदार धागा काट दिया, तो उसको धागा काटना नहीं कहेंगे। उसमें क्या है, आप अगर तेल डालेंगे उसके बाद सही चलने लगेगी, पुर्जे सूख जाते हैं तो उस वजह से जो है धागा काटने लगती है। लेकिन अगर आपकी बार बार धागा काटने लगी अचानक से, तो आपको क्या करना है, तो सबसे पहले यहाँ पर बात करेंगे हम स्टॉपर की। तो स्टॉपर आपको दिखाएंगे खोल के, और जो है उसमें क्या क्या कमी होती है वो भी मैं आपको बताता हूँ, और वहाँ से कैसे धागा काटती है ये मैं आपको दिखाऊँगा। तो देखिए यहाँ पर स्टॉपर कहाँ पे है, तो ये देखिए इसको स्टॉपर बोलते हैं। ये जो लगा होता है ये पूरी रोड ये, ये क्या है, इससे शटल को रोकती है। शटल की जो कटोरी अंदर की होती है ये जो है ये घूमे ना, तो इस वजह से इसको रोकती है ये। तो इसमें मैं आपको दिखाता हूँ धार कहाँ पर हो जाती है। तो जब धार होती है तो ये धागा काटने लगती है यहाँ से। तो सबसे पहले आपको यही चेक करना है अगर धागा काटने लगे अचानक से। तो देखिए यहाँ पर जो है, अब मैं इसको दिखाता हूँ आपको। ये देखिए ये कितना कटा हुआ है, ये जो है इसमें कितनी धार है अंदर के लिए, गहरी एकदम हो गई। और इधर साइड की बात करें तो इधर साइड में देखिए नहीं है, कटा हुआ है, तो ये चीज़ है। लेकिन जो है इसमें देखिए इधर साइड में नहीं है, लेकिन इधर साइड में ये देखिए चमक रहा है, कितना ज़्यादा अंदर लोहा बिल्कुल कट ही गया है। तो ज़रा सा ये बचा है स्टॉपर, अगर ये पूरा कट जाएगा तो नया डालना पड़ेगा। तो ये जो है ये पूरी तरीके से कट गया है, लेकिन हमारी मशीन में चल रहा है। तो क्यों चल रहा है, इसकी एक वजह है, तो इस वजह से चल रहा है। मैं आपको ये भी बताऊंगा किस वजह से चल रहा था। लेकिन आपकी जो है इस तरीके से अगर हो तो इसको कैसे साफ़ करते हैं, तो इस इसके लिए देखिए आपके पास रेती होना ज़रूरी है। अगर रेती तो होएगी नहीं तो आपको क्या करना है, तो देखिए इसको इस तरीके से रखें और ये रेगमाल जो है ये, ये वाला रेगमाल, इससे जो है इसको घिसें। इधर साइड में घिसना होता है और इधर साइड में जिधर कटा हुआ हो उधर ही घिसें। अगर आपका पूरा साबुत है, अगर नहीं कटा है कहीं पर साफ़ सुथरा है तो आपको घिसने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो इसको घिसेंगे, इसकी धार को ख़त्म करेंगे तो जो है ये सही चलेगा। तो इसको हम इस तरीके से घिसते हैं, क्योंकि रेती होती है तो बहुत जल्दी आराम से घिस जाता है, लेकिन रेती नहीं है तो अगर आपके पास सबके पास रेती नहीं होती है तो रेगमाल से ही घिस लेते हैं। पहले बड़े वाले से आपको घिसना है।
तो देखिए इधर साइड हमने इसको घिस दिया है और ये कट गया है, लेकिन जो है ये चलेगा अभी मेरे में तो चलेगा, क्योंकि मैं यहाँ यहाँ पर एक ट्रिक आपको दिखाऊंगा किस तरीके से ये चलता है। लेकिन ये क्योंकि ये महीन हो गई, अगर ये बड़ी होती है थोड़ी सी और इसमें धार होती है तो जो है ये नहीं चलता है। और क्यों नहीं चलता है तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। आप देखिए आपने बड़े वाले से घिस दिया, फिर आपको क्या करना है, महीन वाला ये लेना है, ये महीन वाले से इसको साफ़ कर लेना है पूरी तरीके से। लगभग हमने तीन तीन मिनट तक घिसा इसको, तो इसका धार जो है वो ख़त्म हो गई। अब जो है इसको आपको बिल्कुल साफ़ कर लेना है, यहाँ पर कहीं पर भी धार नहीं होना चाहिए। तो इस तरीके से इसको घिसना है, खूब अच्छे से साफ़ कर लेना, बिल्कुल गोल कर लेना है, कहीं पर धार ना बचे। धार बचेगी तो धागा काटने लगेगी। तो इसको अब हम बांधते हैं। तो बांधने के बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि धागा किस तरीके से काटती है। देखिए ये वाला एक हिस्सा होता है, ये इसमें तो बॉबिन लगती है, लेकिन ये वाला जो ये पूरा कटा हुआ होता है इसमें जो है स्टॉपर लगता है। तो इसको हम बिल्कुल ऊपर कर देते हैं इस तरीके से, इस तरीके से ऊपर करा है और इसको हम इस तरीके से रख देंगे। और इसकी जो ये जो ये जो नोक निकली हुई है इसको हम इसके अंदर फिट कर देंगे इस तरीके से। तो इसको फिट कर दिया। अब हम जो है इसको हम बांध लेते हैं। तो इसको बांध दिया, बीचों बीच में रखना है आपको ये चीज़। तो ये देखिए अब मैं आपको दिखाता हूँ, जैसा कि ये देखिए ये बंद लगा हुआ है, लेकिन ये कट गया है, थोड़ा सा सिर्फ अटका हुआ है। अगर ज़्यादा इसको इस तरीके से बाहर निकला होएगा तो ये क्या है, ये बाहर निकल जाएगा, फिर कटोरी घूम जाएगी, सुई भी टूट सकती है। तो जब ज़्यादा कट जाता है तो उसको नया इसलिए बांधना पड़ता है। तो ये जो है ये थोड़ा सा दूर हटके बंधा हुआ है, तो ये जब दूर हटके बंधा होता है तो धागा आसानी से निकल जाता है। लेकिन जब ये ये चीज़ जो बड़ी होती है तो धागा जो इसमें फंस के जो लड़के जो है कतर जाता है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कैसे इसमें घिसता है धागा। जैसे कि मैंने यहाँ पर बाबिन लगाई, ये बॉबिन लगाई, अब मैं ऊपर से धागा इसको उठाता हूँ। अब देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए ये जो धागा है ये बीच में से स्टॉपर के गया है। अब जैसा कि ये देखिए यहाँ पर जब ये फंदा लेती है, ये मशीन ने फंदा लिया और ये स्टॉपर रहा और ये स्टॉपर रहा। अब ये देखिए इसके अंदर से धागा गया है यहाँ से रगड़ के इस तरीके से। तो यहाँ पर अगर आपके धार होगी तो धागा ज़रूर काटेगी, है ना। तो ये चीज़ होती है स्टॉपर में धागा काटने से।
तो ये चीज़ होती है। अब देखिए यहाँ से निकल के गया इस तरीके से धागा इसी के अंदर से जाता है निकल के, तो यहाँ पर धार बन जाती है। तो जब धार धार ज़्यादा बन जाती है तो यहाँ से धागा काटना शुरू हो जाता है। अब ये देखिए मेरी मशीन का क्यों नहीं काट रही, तो काटती मेरी भी मशीन है, लेकिन यहाँ पर लूजिंग बहुत ज़्यादा है। तो ये देखिए ये इस ये देखिए इसमें लूजिंग बहुत ज़्यादा है। स्टॉपर हमने बाहर निकाल के थोड़ा बांधा है ताकि हमारी मशीन दाना ना दे और ये है इसमें दबा हुआ धागा ना निकले। इससे क्या हो, स्टॉपर जल्दी कतर जाता है। लेकिन फिर भी ये और घिसा हुआ भी है तो इस वजह से बीच में गैप ज़्यादा है, तो इस वजह से कम काटती है मेरी। अगर जिसका ज़्यादा अंदर के लिए दबा हुआ होता है स्टॉपर, उसकी ज़्यादा machine dhaga काटती है। जब धार हो जाती है तब, वैसे नहीं काटेगी। तो इस तरीके से ये यहाँ से धागा काटती है और इसको कैसे सही करें वो मैं आपको बता चुका हूँ। ऊपर आई बटन में लिंक है, वहाँ से भी आप वीडियो देख सकते हैं। तो ये इस चीज़ से आपको समझ में आ गया होगा इससे कैसे धागा काटती है। ये एक चीज़ हो गई, ठीक है। अब देखिए दूसरी चीज़ है ये शटल की नोक। जब वो चीज़ आप वहाँ से चेक कर लें और उसके बाद क्या है, आप ये शटल की नोक भी चेक करें। अगर ये आपकी यहाँ पर खुरखुरापन हो इस तरीके से आप करेंगे तो तो आपको चिकनी लगेगी, लेकिन इधर से नीचे से ऊपर के लिए हाथ इस तरीके से फेरेंगे तो क्या है उसमें जो है आपको खुरखुरापन लगेगा अगर धार होगी तो। तो अगर इस तरीके से धार है तो इसको जो है इस पतला वाला रेगमाल लें, मोटा वाला नहीं लेना है आपको, और इसको घिस लें इस तरीके से। ऊपर से इस तरीके से घिसना है पूरी तरीके से, साइड से घिस घिसना है और अंदर से इस तरीके से, मतलब चारों तरफ से इसकी नोक को बिल्कुल बेहतरीन बना लेना है, धार ना बचे कहीं पर भी। तो ये दो चीज़ें आपको इस तरीके से करना है। मैंने आपको सिर्फ डेमो दिखाया है, आपको अच्छे से इसको साफ़ करना है जिससे आपकी machine dhaga नहीं काटेगी। फिर आपको यहाँ पर तेल डालना है, यहाँ पर तेल डालना है, दो जगह तेल डाल लेंगे। उसके बाद आप मशीन चलाएंगे, आपकी मशीन बिल्कुल धागा नहीं काटेगी। ये दो चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देनी है अगर धागा काट रही हो तो। इसके बाद आपकी कभी भी धागा नहीं काटेगी। अब मैं बाकी के और ऊपर चीज़ें आपको दिखाता हूँ। अब दोस्तों तीसरी बात करते हैं पटरी की। अगर ये दोनों चीज़ें आप करें, पहली बात तो सही हो जाएगी मशीन। अगर आपकी फिर भी नहीं सही हो रही है, क्योंकि अगर ये दोनों चीज़ें करेंगे तो 90% तो आपकी मशीन सही ही हो जाएगी। अगर फिर भी अगर बाई चांस धागा काट रही है और नहीं सही हुई तो आपको पटरी चेक करना पड़ेगी। क्योंकि हम लोग नॉर्मल कपड़े सिलते हैं तो उसमें क्या है, चेन जो है वो इस पटरी का वो छोटा होता है, तो उसमें क्या है जब सुई टूटती है या मान लीजिए साइड में लड़ रही है सुई, या कभी कभार सुई टूटती रहती है, तो जो है उसमें क्या है धार बन जाती है, लोहा जो है कट जाता है। तो लोहा कट जाता है तो उस वजह से जो है इसके अंदर जो है वो धार आ जाती है। तो धार आने के कारण जो है वो फिर धागा काटने लगती है पटरी से भी। तो पटरी से कब काटती है, जैसे कि जब उतारो मशीन पर से तब जो है कपड़ा मशीन पर से उतारा तब धागा काट देती है। तो इस तरीके से काटते कभी कभार जो है बीच में भी काटने लगती है, तो इस तरीके से होता है। तो अगर जो है इन दो चीज़ों से शटल और स्टॉपर से अगर ना सही हो तो उसके बाद इसको आपको चेक करना होगा। मैं हर चीज़ आपको बताए दे रहा हूँ, फ़िलहाल तो उससे सही हो जाएगी। तो देखिए ये यहाँ पर ये वाली पटरी है, ये नई है, और ये जो है ये बड़े छेद की है पटरी। ये अल्मोनियम की, ये लोहे की है। अल्मोनियम की अच्छी होती है, लोहे की इतनी बढ़िया नहीं होती है। तो अल्मोनियम इसकी जो पटरी है ये अठारह नंबर सुई की है, मतलब मोटे कपड़े के लिए है। इसमें बैग आप सिल सकते हैं, जीन्स सिल सकते हैं, जीन्स की पैंटें या पैंट वगैरह इस पर सिल सकते हैं, शर्ट भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसमें ज़्यादा महीन कपड़ा होता है मुलायम, तो उसमें क्या है, तो मुलायम कपड़ा जो होता है, महीन कपड़ा, वो अंदर जाने का डर रहता है, अंदर से नीचे जाके फंसने का डर रहता है, स्टॉपर या शटल में फंस जाता है। तो इस वजह से जो है बड़े छेद की पटरियाँ जो है नॉर्मल कपड़े पे नहीं चलाते हैं। कड़क कपड़ा हो, जैसे कि आर्मी वालों का पैंट का कपड़ा हो गया या जीन्स का हो गया या जैसे कि मोटा कपड़ा हो गया, तो उसके लिए जो है आप आराम से सिल सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। इसमें चाहे जितनी बैक करके टाँकी बांधें, सुई आपकी बिल्कुल नहीं तोड़ेगी, क्योंकि इतना बड़ा छेद ही होता है इसमें और धागा भी नहीं काटती है। तो ये तो चीज़ हो गई। तो लेकिन हमारी जो है पटली वो नॉर्मल होती है, सुई टूटते टूटते उसकी हालत ख़राब हो जाती है। यहाँ पर जो है इसका भी छेद बड़ा है, लेकिन हमें क्या करना है, फिर इस तरीके से है तो आपको पटरी जो है वो नहीं बांधना पड़ेगी। अगर नहीं आप नहीं बांधना चाहते हैं, इसको सही करना चाहते हैं, तो मैं आपको बताता हूँ। तो पुरानी जो कैंची हो जिसमें धार कम हो, तो उस तरीके से नोक वाली कोई चीज़ तो आपको हो सकता ना मिले, तो इस तरीके से एक कैंची लेंगे और इसको जो है अंदर से नोक इसको इस तरीके से साफ़ कर लेंगे। तो इस तरीके से देखिए ये जो है ये लोहा कट के साफ़ होने लगा, इस तरीके से ये साफ़ होगा। अब कैंची का तो नहीं होगा, देखिए कैंची बिल्कुल सही है, कैंची इतनी जल्दी नहीं ख़राब होती है। पटरियाँ जो हैं पटरी ये सही साफ़ हो जाती हैं। अब ये क्यों होता है कि पटरी जो है वो कच्ची होती है, कच्चे लोहे की बनी होती है। जो जुग्गी वाली मशीन की होती है वो होती है बहुत ज़्यादा पक्के लोहे की, उसमें आपको ये चीज़ नहीं करना, कैंची ख़राब हो जाएगी फिर। तो ये वाली जो है ये कच्चे लोहे की होती हैं, तो इसको आप सही कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप जो है इसको घुमाएंगे, तो आपको इस तरीके से घुमाना है दो तीन मिनट, एक मिनट के लिए तो आप घुमाए इसको बिल्कुल। देखिए अब ये गोल होने लगा। फिर जो है आपको इधर साइड में घुमाना है। तो ये देखिए ये जो है ये लोहा देखिए कितना कट गया। तो इस तरीके से इसको देखिए अब ये गोल थोड़ी सी हो गई है, थोड़ी क्या सही हो गई है। अंदर का जितना है बिल्कुल जो है गुलाई में, ये देखिए हल्का सा गुलाई में ये होने लगा है, बिल्कुल साफ़ हो जाता है। इस तरीके से इसको साफ़ करते हैं। फिर जब साफ़ करने के बाद ऊपर जो है ऊपर इसमें थोड़ा सा इस तरीके से छू के देखेंगे तो धार टाइप की बन जाती है। नीचे का साफ़ करेंगे तो ऊपर जो है धार टाइप की बन जाती है। फिर आपको रेगमाल से ये घिस देना है।
तो ये चिकनी हो जाएगी इधर साइड में, और इधर साइड में भी घिस देना है। तो इस तरीके से इसको जो है आप सही कर सकते हैं दोनों तरफ से, इसको इस तरीके से सही करके और फिर लगा दें उसमें, और उसके बाद जो है आपकी मशीन बिल्कुल सही हो जाएगी, कोई कमी नहीं होगी। सुई की बात करें तो सुई जो है, सुई जल्दी नहीं ख़राब होती है मशीनों की, सुई जो है सही होती हैं। सुई जो पत्ते वाली होती है, चाइनीज़ पन्नी में आती है चाइना वाली, तो वो सुई जो है बढ़िया होती है, वो आप यूज करें। जो बतख वाली है वो थोड़ी सी धागा काटने लगती है कभी कभार, लेकिन वो चाइना वाली जो पन्नी में आती है, चीन की जो होती है, वो सही चलती है सुई। अगर वो चाइना के समझ के आप अगर ना लगाना चाहें तो आर्गन की सुई लगा सकते हैं, दस रुपये की मिलती है, आठ रुपये की, वो उससे भी ज़्यादा बढ़िया होती है क्योंकि महंगी होती है इस वजह से। तो जो है इस तरीके से आप इसको सही कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आप लोगों को समझ में आ गया हो कि धागा काटना किस तरीके से बंद करते हैं। और भी दोस्तों कुछ अगर आपको पूछना हो तो कमेंट में हमको कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।